Hello everyone, very good morning all of you. तो कैसे आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार CollegeUpdates में। तो आज की जो Video होने वाली है वो फोर और सिक्स सेमेस्टर के एग्ज़ाम जो मई जून में जो कंडक्ट कराए जाएंगे, यानी जो अगले महीने से जो आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं उसके ऊपर ये Video होने वाली है। आज मैं कुछ आपको ऐसी टिप्स दूंगा जिससे कहीं ना कहीं आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा आपके एग्ज़ाम को लेकर। तो आज की Video सोल के स्टूडेंट के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और रेगुलर और एनसी वेब के लिए तो है ही। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारा Telegram चैनल भी ज़रूर ज्वाइन कर ले। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा दिया है। तो स्टार्ट करते हैं Video. देखिए, पहली चीज़ कई स्टूडेंट को नहीं पता एग्ज़ाम कब से, तो वो मैं आपको बता दूं, एग्ज़ाम आपके मई से स्टार्ट होंगे और मई जून से चलेंगे, मतलब मई से स्टार्ट हो जाएंगे सेकंड सेमेस्टर के, और जून में आपके फोर और सिक्स सेमेस्टर के एग्ज़ाम हो स्टार्ट है, ठीक है। जिसकी डेट शीट ऑलरेडी सोल की साइड पे भी आ चुकी है, DU की साइड पे भी आ चुकी है और कंफर्म डेट शीट आ चुकी है, फाइनल डेट शीट आ चुकी है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। एग्ज़ाम किस मोड पर होंगे वो मैं आपको बता दूँ। जब मैं Video डाल रहा हूँ अभी तक का जो अपडेट है वो आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन मोड पर होंगे। कल का नहीं पता कल किसने देखा है, ठीक है ना, क्योंकि आप सभी को मैं कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि आपकी जो याचिका है, मतलब जो ऑफलाइन एग्ज़ाम को ऑनलाइन में कन्वर्ट करने के लिए जो स्टूडेंट यूनियन ने एक पिटीशन डाली है कोर्ट के अंदर, तो अब उसके ऊपर सुनवाई हो रही है, ठीक है। और कहीं ना कहीं शिक्षा मंत्री को भी एक लेटर लिखा गया है, तो अभी तक उनका कोई भी डिसीजन फ़िलहाल आया नहीं है। तो अगर डिसीजन एक हफ्ते के अंदर आ जाता है तो कहीं ना कहीं आपको काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। तो वो अलग बात है, जैसे डिसीजन आएगा हम आपको बता देंगे, ठीक है। तो फिलहाल ऑफलाइन एग्ज़ाम ही कंफर्म है, तो ऑफलाइन एग्ज़ाम कैसे देना है वो मैं आपको बता दूँ। देखिए, ऑफलाइन एग्ज़ाम ऑनलाइन एग्ज़ाम से बिल्कुल अलग होता है, बट ये सेम उसी तरह होता है जैसे आपने क्लासेस में एग्ज़ाम दिए थे। यहाँ आपके सामने एक टीचर बैठा रहेगा जिसकी ड्यूटी रहेगी और वो आपको एक सीट्स देगा, क्वेश्चन पेपर देगा, आंसर शीट देगा, उसमें आपको अपनी डिटेल वगैरह भरनी है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर डाल के आपको अपना एग्ज़ाम करना है। जैसे कि आप सबको पता होगा, इस बार जो एग्ज़ाम में आपको साढ़े तीन घंटे का टाइम मिला, यानी आधे घंटे का जो टाइम दिया गया है वो एक्स्ट्रा इसलिए दिया गया है ताकि स्टूडेंट को ये ना लगे कि मैं ऑफलाइन दे रहा हूँ बट मेरे पास इतना कम टाइम है। तीन घंटे ज़्यादा टाइम कहीं नहीं दिया जाता ऑफलाइन में, बट आधे घंटे का दिया जा रहा है क्योंकि आपका फर्स्ट टाइम है जब से आपने एडमिशन लिया ऑफलाइन एग्जाम, ठीक है। अब देखिए, ऑफलाइन एग्ज़ाम जब आप दोगे तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है। पहली चीज़, आप अपने साथ एक वॉच रखिए। वॉच मतलब एक एनालॉग या डिजिटल वॉच अपने पास रखिए। वॉच का फ़ायदा ये रहेगा कि आपको ये पता रहेगा कि आप कितने टाइमिंग में कितने आंसर आप कर रहे हो। मान लीजिए पाँच क्वेश्चन आपको करने होंगे दस में से, तो एक क्वेश्चन के लिए आप कितना टाइम दे रहे हो, क्योंकि कई कई बार मैंने देखा कि एक एक स्टूडेंट एक आंसर का जो एक क्वेश्चन का जो आंसर है उसको एक एक घंटे लगा देता है, उसको ये नहीं पता होता जब तक टाइम भी हो जाता है सीट छीन ली जाती है। तो रखे, क्योंकि मैं अपनी अगर एक्सपीरियंस बताऊं तो मैं खुद जब एग्ज़ाम देने जाता था, जब मैंने ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम दिए थे, तो मैं खुद अपने पास एक वॉच रखता था। वॉच में मैं टाइमिंग देखता था कि कितना टाइम हुआ है और कितने टाइमिंग में मैं अपनी एग्ज़ाम मतलब आंसर शीट भर रहा हूँ। आधे घंटे में एक क्वेश्चन हो रहा है तो तीन घंटे में आपको पूरा अपना आंसर लिख लेना है, उसका निष्कर्ष वगैरह जो आप लिखोगे, ठीक है। तो वॉच अपने पास रखे। और दू, दूसरा, गर्मी के टाइम में एग्ज़ाम हो रहा है तो एक, एक वाटर बोतल अपने पास रखिए, मतलब पानी की बोतल अपने पास आपको रखनी है। उसमें आप कुछ भी ग्लूकोज या एनर्जी ड्रिंक जो भी भर के रख सकते हो वो आप ले जा सकते हो। और पेन वगैरह अपने साथ एक्स्ट्रा रखिए, क्योंकि मैंने देखा कि पेन ज़्यादा ख़राब होते हैं ऑफलाइन एग्ज़ाम में, और ऑफलाइन एग्ज़ाम में कोई आपकी मदद नहीं करेगा, चाहे आपके पास पेन हो या ना हो, क्योंकि पेन आपको कोई नहीं देगा। तो एक्स्ट्रा पेन अपने पास रखे। और दूसरा, ब्लैक और ब्लू पेन में से आप दोनों में से किसी पेन से आप लिख सकते हो, दोनों से आप लिख सकते हो, वो आपका मन है, ठीक है। अब देखिए, ऑफलाइन एग्ज़ाम जब भी आप लिखने बैठो तो कोशिश करो कि आपको वो क्वेश्चन पहले अटैम्प्ट करने हैं जो आपको आते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको क्वेश्चन वन से स्टार्ट करना है। मान लीजिए आपको क्वेश्चन सिक्स आता है, क्वेश्चन फाइव आता है, क्वेश्चन सेवन आता है, तो पहले आप वो करो, क्योंकि दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर एक नीति ये है कि आप अगर आंसर शीट भर के आओगे, देखिए भरनी तो है, आंसर शीट अगर आप नहीं भरोगे तो नंबर कैसे मिलेंगे। आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, बीस बीस नंबर के जब एक एक क्वेश्चन का जब बीस बीस नंबर दिए जाएंगे तो आंसर शीट आपको भरनी होगी, पाँच से छः पेज तो आपको भरने होंगे। बट जो आप भरोगे तो उन्हें पॉइंट वाइज और ऐसा लिखना ताकि टीचर को समझ में आएगी जो आपसे जो पूछा गया वही आपने लिखा। फिर बाद में अपनी लैंग्वेज में आप दो तीन पेज भर सकते हो। तो इसे सीट भरना कहते हैं। ये नहीं कि खिचड़ी आपने पका दी, क्या लिखा है ना टीचर को समझ में आया, आपने अपनी कहानी लिख दी और वो आप फिर बैक आ जाएगी, समझ रहे हैं? ये दिक्कत आती है ऑफलाइन में। दूसरी चीज़, जब भी आप ऑफलाइन एग्ज़ाम देने बैठो उससे पहले आप अपनी तैयारी करो। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो सोल के जो सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनके पास बुक्स नहीं है, बिल्कुल सही बात है, बुक्स अभी मिल भी नहीं रही, प्रिंट होने के लिए गई हो, ये कब आएगी कुछ पता नहीं, मिलेगी भी ना नहीं मिलेगी कुछ पता नहीं। बट मैं आपसे यही कहूँगा ज़्यादातर जो बुक्स है वो पीडीएफ फॉर्मेट में आ चुकी है, जब तक उन बुक्स को आप रीड करो जो सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट किए हुए। अब कई सारी बुक्स ऐसी है जो इंग्लिश मीडियम में है, तो आप एक काम करो, उनको गूगल लेंस से ट्रांसलेट कर लो, हिंदी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके फिर आप उनसे उनको पढ़ो। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन, सर हमें हमें पीडीएफ से पढ़ा नहीं जाता, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, मार्केट जाइए, मार्केट में कई सारी हेल्प बुक्स आती हैं, उनसे आप स्टडी कीजिए, किंग चैम्पियन वगैरह बहुत सारी बुक्स है, मैं नहीं कह रहा एक है, बहुत ब्रांड की बुक है, आप उनसे पढ़िए, जो जो आपने सब्जेक्ट लिए पढ़ के जाना, बस बुक्स पढ़ के जाओगे तो अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, ठीक है। और तीसरी चीज़, जब भी आप एग्ज़ाम देने बैठो तो एक चीज़ आप हमेशा याद रखना, कभी भी आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप अकेले हो। आप ये सोचना कि अरे ये तो मैं पहले भी देता आया हूँ, क्योंकि ऑफलाइन एग्ज़ाम कोई आपके लिए नया नहीं है। हाँ वो अलग बात है कि आपके लिए पहली बार हो सकता है कि आप 2019 में आपने एडमिशन लिया, 2020 में आपने एडमिशन लिया है, जब से आपका तो ऑनलाइन ही ऑनलाइन चला और एकदम ही आपको बोल दिया कि अब भाई अब आपका ऑफलाइन हो, तो फिर तो डरने की बात तो है। बट मैं तो आपसे यही कहूँगा कि ऑफलाइन आप शुरू से देते आ रहे हो, जब आप नर्सरी में थे, जब आप फर्स्ट क्लास में थे, तो भी आपने ऑफलाइन ही दिए थे। ऑनलाइन तो अब कोविड की वजह से एक वो चल गया एक सिस्टम कि ऑनलाइन हम लेंगे, ठीक है। बट ऑफलाइन एग्जाम आप शुरू से देते आ रहे हो तो आपको परेशानी नहीं होगी। थोड़ा अपना हैबिट डाल देना लिखने की। और मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, डरना किसी को नहीं है, क्योंकि एग्ज़ाम कोई आपकी लाइफ से ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। ऐसा मत सोचना कि एग्ज़ाम ही सब कुछ है, आपकी पूरी ज़िंदगी आगे है। और एग्ज़ाम को एग्ज़ाम की तरह ही लेना, लाइफ के पार्ट के तौर पे मत लेना। ऐसा मत सोचना कि ये हमारी लाइफ है, अगर हम इसमें कुछ नहीं कर पाते तो हमारी लाइफ ख़त्म हो गई, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए आज के टाइम पे इतने सारे लोग हैं जो आप विश्वास नहीं करोगे, इतने पढ़े लिखे नहीं हैं, बट आज उन्होंने दो दुनिया चेंज कर, कर दी है। आप ए, जो फेसबुक के जो ऑनर है, जो सीईओ है, आप उनकी कहानी तो सबको पता है, सर्च मार लेना पता चल जाएगी। कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने जो स्कूल लाइफ में फेल भी हुए, बट उन्होंने हार नहीं मानी, नेवर गिव अप, समझ रहे हो। तो मैं आपसे यही कहूँगा, ऑफलाइन एग्ज़ाम को आप सिर्फ ये समझे कि आप पहले भी देते आ रहे हो और आराम से दीजिए, आराम से क्लियर होगा, ठीक है। दिल्ली विश्वविद्यालय, अब देखिए पहली चीज़ तो दिल्ली विश्वविद्यालय कंफर्म सबको पास ही कर, करेगी, बैक किसी को नहीं देगी। उनको पता है कि भाई स्टूडेंट के लिए नया है, अगर एक दो बार गलती है, जैसे आपके मान लीजिए थर्टी सिक्स पे पास आउट होता है स्टूडेंट एक, मान लीजिए आपके थर्टी फोर बन रहे हैं, तो वो दो तीन नंबर एक्स्ट्रा दे भी देगी आपको, क्योंकि भाई आपके लिए नया है। अब यूनिवर्सिटी नहीं पागल तो है नहीं कि आप आपको थर्टी फोर में तो थर्टी फोर ही दे दे, ठीक है। तो वो इतना कर देंगे, क्योंकि वाइस चांसलर का एक इंटरव्यू था तो उन्होंने क्या बोला था, आपने ऐसा इंटरव्यू देखा नहीं होगा, तो उसमें हमने शेयर भी किया था, उसमें इंटरव्यू में ये बोला गया था वाइस चांसलर ने कि हम स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करते हैं आप एग्जाम दीजिए, बाकी सब अच्छा ही होगा, मतलब आप समझ रहे हो। तो कुल मिला के आपकी जो सीट चेक होगी वो ऐसी चेक नहीं होगी जो सबको फेल किया जाए। हाँ वो फेल होंगे, देखिए फेल तो होना ही है, जो कुछ लिख के नहीं आएंगे, तो कोशिश करना सीट्स भर के आओ। और मेरे जितने भी स्टूडेंट है फोर और सिक्स सेमेस्टर के, देखिए पहली चीज़ मुझे नहीं पता और लोग आपको क्या बता रहे हैं क्या है क्या, बट मैं तो आपसे ये कहूँगा, मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि ऑफलाइन एग्ज़ाम कोई इतना टफ नहीं होता। हाँ वो अलग बात है कि आप स्टेट के बाहर हो, आपको कोई परेशानी है तो कोई नहीं, आप सेकंड फेज़ में दे दे देना, ठीक है, ठीक है, तो आपका मन है वो। बाकी अगर ऑनलाइन कल के दिन हो जाते वो अलग बात है, बट मैं तो अभी यही कहूँगा, अभी ऑफलाइन एग्ज़ाम है तो उसकी मैं तैयारी आपको बता रहा हूँ। बुक्स खरीद लीजिए, पढ़ के जाइए, रट्टा नहीं मारना। देखिए रट्टा छोटे बच्चे मारते हैं, रट्टा मार के जाओगे दो पेज से ज़्यादा लिख नहीं पाओगे।
पढ़ के जाओगे तो दो क्या दस पेज आप लिख लोगे अपने शब्दों में, और वही एग्जामिनर को चाहिए। देखिए मैं आपको अच्छे से समझा रहा हूँ, और कई ऐसे स्टूडेंट होंगे वो कहेंगे कि सर नहीं वी वांट ओ बी, बिल्कुल वी वांट ओ बी वो आपका हक है, बट अभी आपको समझना होगा कि ऑफलाइन एग्ज़ाम DelhiUniversity ने कंफर्म तो कर दी है, अब कल को जो हो वो अलग बात है, बट अभी तो आपको इसी को लेकर चलना है। तो मेरी जितने भी ऐसे स्टूडेंट जो इस Video को देख रहे हैं, मेरी उन सबसे रिक्वेस्ट है, आपको बिल्कुल भी फ्रस्ट्रेशन नहीं होना है, फ्रस्ट्रेट नहीं होना है कि ये एग्ज़ाम है, हमारी लाइफ ख़त्म हो जाएगी अगर हम इसको नहीं दे पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हर चीज़ आपकी लाइफ से बड़ी नहीं हो सकती, life is important but exam only exam, ये सिर्फ एक सीढ़ी है आपकी। हाँ अगर आप नहीं पास हो पाते कोई बात नहीं, आपको एक और चांस मिलेगा, क्या आप ख़त्म कर लोगे? नहीं, मैं तो ये कहूँगा कि नेवर गिव अप, हार नहीं माननी चाहिए और आप अपनी पहचान बनाओ, कोशिश ये करो कि एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्मेंस करो, मन को शांत रखो और सब बढ़िया होगा, ठीक है। बाकी Video कैसी लगी, Video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तैयारी करते रहो दोनों चीज़ के लिए, ऐसा ना हो एग्ज़ाम पास आ जाए फिर ना फिर ऑफलाइन ही हो जाए और फिर कहोगे कि सर हमें तो पढ़ा भी नहीं था, हम तो ऑनलाइन के चक्कर में बैठे थे, समझ रहे हो ना। तो मैं कह रहा हूँ ऑनलाइन भी हो ऑफलाइन भी हो, ऑनलाइन तो आपको पढ़ना ही नहीं है, बट ऑफलाइन के लिए आपको पढ़ना है, तो तैयारी करके रखो, आगे के लिए भी काम आएगा। Thank you so much.